विधायिका संबंधी मामले में दोनों के बीच के संबंधों का अध्ययन करने के बाद अब हम आते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव मामलों में, अर्थात प्रशासनिक मामलों में इन दोनों के बीच में कैसे संबंध हैं। संवैधानिक दृष्टि से संविधान में क्या प्रावधान है? यद्यपि ये बात स्पष्ट है संविधान में कि प्रत्येक राज्य को अपने अपने क्षेत्र में प्रशासन संबंधी कार्यों में स्वतंत्रता है, लेकिन व्यावहारिक दृष्टि में कुछ और होता है। राष्ट्रीय हितों की दृष्टि से यदि देखा जाए तो राज्यों के प्रशासन में संघीय सरकार के निरीक्षण का अधिकार है, निर्देशन का भी अधिकार है और नियंत्रण का भी अधिकार है। अर्थात देखा जाए तो कुल मिलाकर स्वतंत्रता तो है, लेकिन यदि केंद्र चाहे तो मामलों में निरीक्षण कर सकता है, निर्देशन भी दे सकता है और नियंत्रण भी कर सकता है। आखिर वो कैसे? कैसे करता है ये तीनों काम प्रशासनिक मामलों में, एडमिनिस्ट्रेटिव मामले में? पहला, राज्यपाल के माध्यम से। राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा। राष्ट्रपति स्वयं तो नियुक्त करते नहीं, उन्हें जो अस्थायी राज्यपालिका है, कार्यपालिका, अर्थात मंत्रिमंडल, केंद्रीय मंत्रिमंडल, वह उन्हें एक तरीके से परामर्श देता है किसी को नियुक्त करने का, जिसे नियुक्त करने के लिए विवश हैं। तो ये इस बात का स्पष्ट उदाहरण है कि प्रत्येक राज्य में प्रशासनिक प्रधान जो राज्यपाल होता है, उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और ये अपने कार्यों के लिए राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है राज्यपाल, और किसी के प्रति नहीं। तो राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होना ही इस बात को साबित करता है कि प्रशासनिक मामले में केंद्र की दखल है। इस प्रकार वह राष्ट्रपति के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता रहता है। तो पहली बात तो स्पष्ट, राज्यपाल की उपस्थिति। दूसरा, राज्यपाल की उपस्थिति के अलावा अखिल भारतीय सेवाओं की व्यवस्था। मैंने पूर्व में जिक्र किया कि पूरे देश में अखिल भारतीय सेवाओं के लिए एक संस्था है। पिछले अध्यायों में भी मैंने इसका जिक्र किया है, जो जिस संस्था का नाम है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, संघ लोक सेवा आयोग। ये 29 तरह की अखिल भारतीय सेवाओं के लिए परीक्षा लेता है और इसके अलावा कुछ अन्य परीक्षाएं भी।
इन परीक्षाओं में Indian Administrative Service, Indian Police Service, Indian Foreign Service, Indian Forest Service, Indian Revenue Service, Indian Railway Service, Indian Fire Service और ऐसे 29 तरह की सर्विसेज हैं। इसके अलावा और भी बहुत से ऐसे एग्जामिनेशन हैं जो वह कंडक्ट करता है और ये सब परीक्षाएं जो हैं वो अखिल भारतीय स्तर पर हैं और इसकी जो नियुक्तियां हैं वह भी अखिल भारतीय स्तर पर हैं। अर्थात इनकी नियुक्तियां केंद्र के द्वारा की जाती हैं। केंद्र इनकी नियुक्ति कहाँ करता है? राज्यों में करता है। राज्यों को कलेक्टर्स की ज़रूरत है, जिला चलाने के लिए जिलाधीशों की ज़रूरत है। इन जिलाधीशों के नाम केंद्र भेजता है, पी यूपीएससी के माध्यम से राज्य के पास आते हैं और राज्य बाध्य है उन नामों को ही अपने राज्य में नियुक्त करने का। तो इस प्रकार भारतीय संविधान की जो व्यवस्था है उसके अंतर्गत संघ और राज्य दोनों के उच्च अधिकारी राज्य के अखिल भारतीय सेवा के सदस्य होते हैं और इन सेवाओं के अधिकारियों पर संघ का नियंत्रण रहता है, राज्य का नहीं। यदि राज्य को किसी तरह की आपत्ति है इनमें से किसी अधिकारी पर, तो वह स्वयं कार्रवाई करने के लिए सक्षम नहीं है, उसे केंद्र को तत्संबंधी सूचना देनी होगी। इन अधिकारियों को पूरे भारत में कहीं भी स्थानांतरित किया जा सकता है और जैसा मैंने बताया कि केंद्र हर राज्य को सूची भेजता है जो अधिकारी इनके मातहत यहाँ काम करेंगे, लेकिन जरूरत पड़ने पर इन अधिकारियों को केंद्र बुला सकता है, अपनी सेवाओं में ले सकता है, इनके कैडर को बदल सकता है, आदि आदि। निष्कर्ष ये कि अखिल भारतीय सेवाओं की व्यवस्था इस बात को साबित करता है कि प्रशासनिक मामले में दोनों के संबंध कैसे हों। तीसरा मुद्दा, राज्य सरकारों को निर्देश। निर्देश देने का अधिकार भी जरूरत पड़ने पर, जैसा मैंने बताया, नियंत्रण, निर्देश और उसके अलावा निरीक्षण। लेकिन निर्देश एक अलग बिंदु भी है, डायरेक्टिव, आदेश एक तरीके से दिशा देना। तो राज्य सरकारों को निर्देश देने का जो अधिकार है केंद्र का, वह अनुच्छेद 246 के तहत है, जिसमें कहा गया है कि प्रत्येक राज्य को कार्यपालिका की शक्ति का प्रयोग इस प्रकार करना होगा कि संसद द्वारा कानूनों का पालन सुनिश्चित हो। शब्द रचना देखिए, राज्य की कार्यपालिका संसद द्वारा पारित कानूनों को लागू करने के लिए बाध्य है तथा संघ की कार्यपालिका की शक्ति का विस्तार किसी राज्य को ऐसे निर्देश देने तक होगा जो उस प्रयोजन के लिए भारत सरकार को आवश्यक दिखाई दे। अर्थात केंद्र सरकार, केंद्र की कार्यपालिका राज्य कार्यपालिका को निर्देश देने के लिए स्वतंत्र है, बशर्ते वह इसे आवश्यक समझे, लेकिन स्वतंत्र तो है। इस प्रकार भारतीय संघ में संघीय सरकार को राज्य सरकारों को जरूरत पड़ने पर हिदायत देने, निर्देश देने का अधिकार है। प्रशासनिक संबंध में अगला बिंदु जो है वह है चौथा, और चौथे बिंदु का संबंध है राज्य सरकारों को संघीय कार्य सौंपना। अर्थात इसके मायने क्या हुए? राज्य सरकारों को संघीय कार्य सौंपने के अर्थ क्या हुए? राष्ट्रपति राज्य के कर्मचारियों या सरकारों को कोई भी कार्य करने का आदेश दे सकता है और इन आदेशों का पालन करना कर्तव्य है राज्य सरकारों का या राज्य के कर्मचारियों का। आप, आपने यदि पूर्व के अध्यायों का अध्ययन किया है तो उसमें आपने समझा है कि जो चुनाव होते हैं, ऐसे चुनाव जो, जो चुनाव आयोग द्वारा संचालित होते हैं, तो चुनाव आयोग राज्य के कर्मचारियों और अधिकारियों को अपने मातहत लेने का एक तरीके से परामर्श दे सकता है और राज्य के लिए बाध्य है कि इन चुनावों को संपन्न कराने के लिए वह कर्मचारी। इसके अलावा अन्य स्थितियों में भी, अन्य स्थितियों में भी राज्य के लिए आवश्यक है कि मांगे जाने पर राज्य के कर्मचारियों की सेवाएं या राज्य के अधिकारियों की सेवाएं, सरकारों की सेवाएं केंद्र में स्थानांतरित हो जाएं। और यदि ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा? ऐसा नहीं करने पर राष्ट्रपति उसे उस राज्य में संविधान द्वारा शासन, संविधान द्वारा निर्धारित शासन व्यवस्था की असफलता कहेगा और संविधान द्वारा निर्धारित शासन व्यवस्था की असफलता के आधार पर या तो वहाँ राष्ट्रपति शासन लागू कर सकता है अर्थात केंद्र का नियंत्रण ला सकता है, राज्य की सरकार को भंग कर सकता है, राज्य की विधाय विधान मंडल को सस्पेंड कर सकता है और चाहे तो आपातकाल भी घोषित कर सकता है। अर्थात टकराव की स्थिति यदि होती है, राज्य किन्हीं कारणों से केंद्र के इन आदेशों को नहीं मानता है तो राज्य सरकार बर्खास्त की जा सकती हैं, भंग की जा सकती हैं। तो इस प्रकार राज्य सरकारों को संघीय कार्य सौंपना संघ के द्वारा मांगे जाने पर यह उनके लिए बाध्य है, आवश्यक है। ऐसा करने पर जैसा मैंने बताया पूरी व्यवस्था भंग होगी। उसके साथ ही राज्य की जो शासन संबंधी शक्तियां हैं, राज्य को चलाने की प्रशासनिक शक्तियां हैं, वो सब केंद्र में चली जाती हैं, जो वह राज्यपाल के माध्यम से ऑपरेट होती हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव मामले में, प्रशासनिक मामले में अगला बिंदु है कि पूरे जो संघ का क्षेत्र है उसमें जो राज्य हैं उन इकाइयों को वो आपातकाल के नाम से या राष्ट्रपति शासन के नाम से या किसी अन्य मुद्दों पर के आधार पर उन पर संवैधानिक तरीके से कार्रवाई कर सकता है। संचार साधनों की रक्षा के मामले में भी केंद्र ज़्यादा हावी है। वह कैसे? संचार साधनों की रक्षा, संचार के साधनों की रक्षा का दायित्व केंद्र सरकार का है। संघीय सरकार राज्यों के अंतर्गत आने वाले हवाई अड्डे, रेल, डाक तार और अन्य जो ऐसे राष्ट्रीय महत्व के जो आवागमन और संचार के साधन हैं, उनकी रक्षा के लिए राज्य सरकारों को आवश्यक निर्देश देती है और दे सकती है। क्योंकि केंद्र सरकार ने जहां ये हवाई अड्डे, रेलवे की व्यवस्था और डाक तार की व्यवस्था, कम्युनिकेशन आदि की व्यवस्था की है, जो उसका दायित्व होता है, तो आखिर राज्य के लिए सुनिश्चित करना होगा कि ये दायित्व जो ये जो क्षेत्र जो हवाई अड्डे आदि बने हैं उन पर वह समुचित रूप से सुरक्षा की व्यवस्था करे। समय समय पर केंद्र के आदेश इन मामलों में आते रहते हैं जो राज्य के लिए बाध्य हैं, इनका पालन करना राज्य के लिए बाध्य है। राज्य सरकार के लिए जरूरी है कि हवाई अड्डों के मामले में जो भी निर्देश आए, रेलवे स्टेशन या रेलवे के मामलों में जो निर्देश आए, उसका वह पूर्ण रूपेण पालन करे।
ऐसी कुछ राष्ट्रीय महत्व के जो आवागमन के मार्ग हैं, चाहे वे हाईवेज हों या किसी अन्य तरह के सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण हों, वहाँ पर भी केंद्र के निर्देशों का पालन करना राज्य के लिए अनिवार्य है। और इनके परिपालन में जो अतिरिक्त व्यय होगा वो संघीय सरकार राज्य को देता है, क्योंकि अन्यथा राज्य सरकार बारंबार यह कह सकती है कि आपके इन निर्देशों के परिणाम स्वरूप हमारा व्यय बहुत हो रहा है। या राज्य सरकार ये भी कह सकती है कि इन चीज़ों के रख रखाव में के लिए जो आवश्यक धन है वह हमारे पास नहीं है। तो ऐसी स्थिति में केंद्र सरकार ऐसी स्थिति न आए, इसके लिए ये प्रावधान है हमारे संविधान में कि इन सब के रख रखाव के लिए केंद्र सरकार जो है, संघ की सरकार जो है, वह राज्य को पर्याप्त धन मुहैया कराती है। अतिरिक्त व्यय के संबंध में पर्याप्त पैसा मुहैया कराना। संचार साधनों की रक्षा एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। यदि हम अपने छत्तीसगढ़ की ओर जाएं, बस्तर जैसे क्षेत्रों में जाएं, जहां पर कुछ अवांछनीय गतिविधियां कुछ आतंकवादी तत्वों द्वारा की जाती हैं, मार्ग काट दिए जाते हैं और उन मार्गों को बनाने के लिए जो संसाधन लगते हैं, जेसीबी और भारी वाहनों के रूप में उन संसाधनों को जला दिया जाता है। तो ऐसी स्थिति में राज्य सरकार अपने को कई बार पंगु पाती है और कहीं उस क्षेत्र का विकास बाधित ना हो। सड़कें यदि काट दी गई हैं किसी कारण से तो आवागमन बाधित ना हो, ये सुनिश्चित करने के लिए ये प्रावधान किया गया है कि इन चीज़ों पर होने वाला समस्त व्यय केंद्र सरकार वहन करे और वो राज्य सरकारों के माध्यम से सब खर्च हों। इसके साथ ही संचार साधनों की रक्षा के बाद अगला है अंतर्राष्ट्रीय परिषद का निर्माण। लोकहित को दृष्टि में रखते हुए विभिन्न राज्यों के जो आपसी विवाद हैं, उन विवादों का निपटारा करने के लिए, जांच करने के लिए, परामर्श देने के लिए राष्ट्रपति ने एक इंटर स्टेट काउंसिल की स्थापना करने का प्रावधान रखा है। कई बार ऐसे मुद्दे आते हैं जो राष्ट्रीय स्तर के होते हैं, विभिन्न राज्यों का अलग अलग स्टैंड होता है, उस पर एक मत होना जरूरी है या उस पर सर्वसम्मत से कुछ निर्णय होना जरूरी है, कुछ निष्कर्ष निकलना उस मामलों के लिए में आवश्यक हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति अंतर्राष्ट्रीय परिषद का, अंतर्राज्यीय परिषद का निर्माण करता है और इसमें संबंधित राज्यों के, बल्कि सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और संबंधित विभागों के मंत्री रहते हैं। 1990 में अंतर्राष्ट्रीय परिषद की स्थापना, 1990 में अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना पहली बार की गई थी। अंतर्राज्यीय विवादों की बात करें तो कुछ विवाद जो ज़्यादा चर्चित रहे राज्यों के आपसी विवादों के रूप में, राज्य और केंद्र के बीच में तो विवाद के बहुत से मुद्दे थे जिसमें राज्यपाल को लेकर काफ़ी बहस हुई, लेकिन राज्यों के बीच में जो विवाद के मुद्दे थे उसमें एक था सीमा विवाद, जिसमें पड़ोसी राज्यों के भूभाग पर दूसरा राज्य अपना दावा करता था। दूसरा, भाषाई आधार पर राज्यों के गठन को लेकर बड़ा विवाद हुआ कि भाषा के आधार पे वह हिस्सा हमारे राज्य में आना चाहिए, ये हिस्सा दूसरे राज्य में जाना चाहिए, आदि आदि। लेकिन सीमावर्ती क्षेत्रों की समस्या क्या होती है? ऐसे क्षेत्र जो दो तीन राज्यों की सीमाओं से मिले हुए हैं, वहाँ की पॉपुलेशन भी मिक्स्ड रहती है। वहाँ पे सीमांत की सभी भाषाएं बोली जाती हैं, एक से अधिक भाषाएं प्रचलन में रहती हैं। तो ऐसी स्थिति में जो लाइन खींची गई, सीमाएं बनाई गई, उसको लेकर बारंबार विवाद होता था। उदाहरण के तौर पर महाराष्ट्र और कर्नाटक, इसकी सीमा बहुत लंबी कॉमन है। में बेलगाम को लेकर विवाद हुआ, बेलगाम किस राज्य में रहे। मणिपुर और नागालैंड के बीच में लेकर सीमा को, सीमा के मामले में विवाद हुआ, मणिपुर और नागालैंड के बीच में। पंजाब और हरियाणा के बीच में तो विवाद काफ़ी लंबा चला सीमा को लेकर, क्योंकि पंजाब और सीमा, पंजाब और हरियाणा में दोनों में जाटों की संख्या काफ़ी है और ये जाट बहुलता को लेकर, सीमा को लेकर काफ़ी विवाद चला। तो एक मुद्दा था सीमा विवाद। अंतर्राज्यीय परिषद के संबंध में हमारे और आपके लिए जो एक अहम मुद्दा है वह है शिक्षा। पूर्व में जो शिक्षा जो विषय था, जैसा मैंने बताया, उसको लेकर काफ़ी विवाद हुआ। वह केंद्र सूची में भी रहा, फिर राज्य सूची में आया और वर्तमान में अब समवर्ती सूची में है। और इसके पीछे वो ऐतिहासिक कारण थे जो गत सत्तर वर्षों से शिक्षा के विकास को प्रभावित कर रहे थे और बल्कि शिक्षा के विकास पर गलत असर पड़ रहा था। साथ ही ये भी देखा गया कि अलग-अलग राज्यों का जो सिलेबस है, स्कूली शिक्षा से लेकर कॉलेज की शिक्षा तक का, वह अलग-अलग है। इसके अलावा एक बड़ी दिक्कत और थी, हर राज्यों की अपनी इंजीनियरिंग की परीक्षा होती थी, मेडिकल की प्रवेश परीक्षा होती थी, आदि आदि। परिणाम स्वरूप एक विद्यार्थी को कई राज्यों में परीक्षा देने के लिए जाना पड़ता था और कई बार परीक्षा की तिथियों में टकराव होने, होने की संभावना भी रहती थी, जिससे विद्यार्थी वंचित हो जाते थे परीक्षा देने में। इस सब समस्या को देखते हुए अंतर्राज्यीय परिषद का निर्माण हुआ था और जिसमें शिक्षा मंत्रियों ने भाग लिया और इसके बाद कुछ सहमति हुई। उस सहमति का ही परिणाम है कि आज ऐसी परीक्षाएँ अखिल भारतीय स्तर पर होती हैं और जहाँ तक कि सिलेबस का सवाल है, पूरे देश का सिलेबस लगभग कमोबेश एक जैसा हो गया है। कुछ क्षेत्रीय तत्वों को जरूर अपने अपने राज्यों के सिलेबस में जोड़ा गया है, लेकिन मूलतः या मुख्यतः जो सिलेबस का ढांचा है वह एक, ये एक रूपता लाने के लिए अंतर्राज्यीय परिषद का निर्माण किया जाता है और इसके बड़े अच्छे परिणाम आए हैं। अगला बिंदु, मुख्यमंत्री तथा अन्य मंत्रियों के विरुद्ध आरोपों की जांच, ये प्रशासनिक संबंध में आता है। राज्य के मुख्यमंत्री या किसी राज्य के किसी मंत्री पर किसी तरह का अधिकार, किसी तरह का आरोप है तो उसकी जांच करने का अधिकार केंद्र को है और ऐसी स्थिति में इनको अपने पद से हटने के लिए भी बाध्य किया जा सकता है केंद्र सरकार द्वारा। पंजाब के मुख्यमंत्री स्वर्गीय सरदार प्रताप सिंह कैरों, उड़ीसा के मुख्यमंत्री श्री वीरेंद्र मिश्रा, इन्होंने अपने विरुद्ध आरोप सिद्ध हो जाने तक मुख्यमंत्री पद से या सिद्ध हो जाने पर बल्कि मुख्यमंत्री पद से त्याग पत्र दिया। और ये त्याग पत्र देने की विवशता थी, क्योंकि केंद्र सरकार के स्पष्ट आदेश थे, संवैधानिक रूप से ये प्रावधान किया गया है कि ऐसी स्थिति में केंद्र सरकार राज्य सरकार के मंत्रियों पर, मुख्यमंत्री पर समुचित कार्रवाई करे। ऐसे कुछ और भी उदाहरण भारत में कुछ अन्य राज्यों से भी हैं, ये मात्र दो उदाहरण आपके सामने दिए गए। ये भी इस बात को साबित करता है कि प्रशासनिक संबंधों में किस तरीके से कोऑर्डिनेशन, समन्वय बैठाने का संवैधानिक प्रावधान किया गया है। अगला बिंदु है सहायता व अनुदानों की व्यवस्था। जैसा मैंने पूर्व में बताया संचार माध्यमों की चर्चा करते हुए कि केंद्र सरकार अतिरिक्त व्यय वहन करती है और वह राज्य सरकार को यह खर्च उपलब्ध कराती है, वह रकम उपलब्ध कराती है। इसी तरह बहुत से ऐसे मामले हैं जहां पर केंद्र सरकार राज्यों को अनुदान देती है, राज्यों को सहायता भी देती है। कल्पना करिए किसी राज्य में बाढ़ आ जाए, भीषण बाढ़ या भीषण अकाल या भूकंप या कुछ और ऐसी परिस्थितियां हो जाएं जो लगभग आपातकालीन हो जाती हैं, और ऐसी स्थिति में यदि केंद्र सरकार अपने हाथ में यहाँ का शासन ले ले तो समस्याएं बढ़ सकती हैं। राज्य सरकार को बनाए रखते हुए इन आपदाओं में राज्य सरकार का रहना सामान्यतया जरूरी इसलिए है कि राज्य सरकार क्षेत्रीय विषमताओं से, क्षेत्रीय स्थितियों से ज़्यादा वाकिफ होती है और इसलिए मात्र सहायता और अनुदान लेकर इन प्राकृतिक आपदाओं से, इन दिक्कतों से मुक्ति पाई जा सकती है। संघात्मक शासन वाले देशों में ये भी व्यवस्था है कि करों से प्राप्त धनराशि का कुछ भाग राज्य सरकारों को दिया जाए। राज्य सरकारों की आय का एक मुख्य स्रोत ही है केंद्र से करों की कुछ राशि मिलना, परंतु ये राशि जो होती है कई बार कम होती है और ये राशि जो होती है वो अपने वार्षिक बजट के अनुसार इसका प्रावधान किया जाता है। लेकिन विषम स्थितियों में क्या होगा?
सामान्य स्थितियों में तो इस पैसे से अपनी आवश्यकताएँ पूरी हो गई, पर अन्य स्थितियों में सरकार बड़ी दिक्कत महसूस करती है और इसीलिए संघीय सरकार प्रतिवर्ष राज्य सरकारों को ज़रूरत पड़ने पर सहायता देती है और वैसे अनुदान के रूप में धनराशि प्रदान करती है। अनुदान देते समय संघीय सरकारें जो हैं वो राज्यों पर कुछ शर्त लागू कर देती हैं। उदाहरण के लिए यदि राज्य सरकार, छत्तीसगढ़ की सरकार छत्तीसगढ़ राज्य में सभी शहरों में ड्रेनेज की व्यवस्था कर रही है, नालियों की पर्याप्त व्यवस्था करने का उसका प्रावधान, प्रस्ताव है, तो केंद्र सरकार उसके लिए आवश्यक धन मुहैया करा देगी अनुदान के रूप में, लेकिन कुछ शर्तों के साथ। इस प्रकार वह राज्यों के ऊपर अपना प्रभावशाली नियंत्रण बनाए रख सकती है और स्थापित करती है। उन शर्तों में जैसे यह बात हो सकती है कि यह पैसा केवल इसी मद में खर्च किया जाएगा जिसके लिए यह पैसा लिया जा रहा है। साथ ही साथ उसमें यह भी प्रावधान केंद्र रख सकता है कि हर एक माह में या हर पंद्रह दिनों में इसकी रिपोर्ट, प्रगति की रिपोर्ट केंद्र सरकार को जाती रहे, तब जाकर अगली रकम उसे मुहैया कराई जाएगी, आदि आदि। ये तरीका है नियंत्रित करने का राज्य सरकार को, उसके व्यय को, सहायता और अनुदानों के समुचित खर्च को नियंत्रित करने का ये बहुत अच्छा तरीका। इसके बाद अगला बिंदु है राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू होना। अनुच्छेद 356 भारत में इसका उपयोग बहुत हुआ। कई बार तो ऐसा लगा कि इसका दुरुपयोग हो रहा है, क्योंकि अनुच्छेद 356 में प्रावधान है कि किसी राज्य में संवैधानिक व्यवस्था भंग होने पर राज्यपाल के प्रतिवेदन के आधार पर राष्ट्रपति वहां स्वविवेक से राष्ट्रपति शासन लागू कर सकता है। शब्दावली देखेंगे, स्वविवेक से वह लागू कर सकता है राष्ट्रपति शासन, और उसके लिए जरूरी क्या है कि राज्यपाल उसे एक रिपोर्ट भेजे, राज्यपाल उसे एक प्रतिवेदन दे जिसमें वह यह साबित करने की कोशिश करे कि इस राज्य की संवैधानिक व्यवस्था चरमरा गई है। ये संवैधानिक व्यवस्था के चरमराने की स्थिति पर लोगों में बड़ा आ, आ, बड़ा अलग-अलग विचार है। कई बार ऐसा देखा गया है कि कुछ ना होते हुए भी केंद्र सरकार ने कई बार संवैधानिक व्यवस्था के नाम पर राज्य सरकारों को भंग किया और राष्ट्रपति शासन लागू किया।
राज्य में संवैधानिक व्यवस्था भंग हुई या नहीं, इसको लेकर बहुत बार विवाद हुआ है। इस संबंध में निर्णय लेने का लेकिन अधिकार राष्ट्रपति का है अंतिम, और दूसरे शब्दों में संघीय सरकार को है। तो अंतिम निर्णय संघीय सरकार का संवैधानिक व्यवस्था को लेकर है। ये भी एक प्रशासनिक संबंधों के मातहत आने वाला विषय है। इस प्रकार संघीय सरकार के पास ये एक ऐसा तुरुप का पत्ता है, एक ऐसा अस्त्र है जिससे वह राज्य सरकारों को इशारे पर नचाते रहता है और संबंधित राज्यों को पर अपनी तरह या संबंधित सरकारों पर अपनी तरह से पूरा नियंत्रण रखता है। हाँ, इतना स्पष्ट है, यदि राज्य सरकार की दलीय स्थिति वहाँ के विधानमंडल में बहुत मजबूत है, अर्थात बहुत अच्छा बहुमत मिला हो, तो ऐसी स्थिति में केंद्र सरकार राष्ट्रपति ला, शासन लागू कराने के प्रावधान से दूर रहती है। पर यदि अंतर कम है, बहुमत नहीं है या बहुमत से बहुत कम ज़्यादा सीटें, बहुत कम ज़्यादा सीट उसको मिली हो, तो केंद्र सरकार ने इसका कई बार दुरुपयोग भी किया है, ऐसा हम बारंबार पढ़ते हैं। लेकिन याद रखें कि राष्ट्रपति शासन लगाने का प्रावधान धारा 356 के तहत है। यह अनुच्छेद आपको याद रखना होगा। दसवां प्रशासनिक संबंधी मामला वह है अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राज्यीय नदियों पर नियंत्रण। इसका उदाहरण मैं पूर्व में दे चुका हूं। यदि दो या दो से अधिक राज्यों के बीच नदी के जल के उपयोग को लेकर विवाद है, तो उस विवाद को का निर्णय लेने के लिए ये दो राज्य केंद्र सरकार को अनुरोध कर सकते हैं और संसद इस पे कानून बना सकती है। ये कानून धारा तीन सौ बासठ के तहत बनता है। कावेरी विवाद कर्नाटका और तमिलनाडु के बीच एक बहुत पुराना विवाद चल रहा है। ऐसे ही कुछ और क्षेत्रों में कुछ सीमाओं को लेकर विवाद है। ऐसे मामले में संबंधित पक्ष राज्य जो हैं वे केंद्र से अनुरोध कर सकते हैं। यह भी एक प्रशासनिक मामले के तहत आता है। विधायिका का तो मामला है ही, पर प्रशासनिक दृष्टि से भी यह मामला इसलिए जोड़ा गया है क्योंकि इसमें प्रशासन जुड़ा हुआ है, संबंध है। अंतिम है संघ के सशस्त्र बलों द्वारा राज्य की सहायता। इसके क्या अर्थ हैं? संघ के सशस्त्र बल कौन-कौन से हैं, पहले थोड़ा हम जान लें। अर्थात केंद्र के मातहत कार्य करने वाले सशस्त्र बलों में फौज है, सेना है, उसके बाद सीआरपीएफ है, आईटीबीपी है और कोस्टल गार्ड हैं और कुछ अन्य तरीके की संस्थाएं हैं।
संघ के सशस्त्र बलों द्वारा राज्य की सहायता के संबंध में 1976 में बयालीसवें संशोधन के तहत एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया, अनुच्छेद एक इस अनुच्छेद एक के तहत केंद्र सरकार को, जिसे हम संघीय सरकार कहते हैं, उसे यह अधिकार प्राप्त है कि वह किसी भी राज्य में कानून और व्यवस्था की गंभीर स्थिति का सामना करने के लिए वहाँ सशस्त्र बल या अन्य बल भेज सकती है। ये स्थिति, ये बात 1976 में ये संविधान, ये संशोधन पारित हुआ और इसके पीछे के जो घटनाक्रम थे उसने विवश किया था केंद्रीय बल की सहायता राज्यों को मुहैया कराने के लिए। उसी के परिप्रेक्ष्य में कानून और व्यवस्था की गंभीर स्थिति के मद्देनजर केंद्र द्वारा सशस्त्र बल भेजने का प्रावधान किया गया। अब दिक्कत यहाँ पर यह है, दिक्कत यह है कि राज्य में भेजा गया सशस्त्र बल जो है, केंद्रीय सशस्त्र बल, वह संघीय सरकार के निर्देश पर ही काम करता है और ऐसी स्थिति में कई बार राज्य और केंद्र के बीच में विवाद पैदा हो जाता है, लेकिन प्रावधान तो है। इसके अलावा सन छिहत्तर में चवालीसवां संशोधन किया गया। उस चवालीसवें संशोधन में प्रावधान किया गया कि संबंधित राज्य की सहमति के बिना संघीय सरकार वहां सशस्त्र बल नहीं भेजेगी। ये बयालीसवें संशोधन के के उस प्रावधान को सुधारने का प्रयास था, जिसके तहत ऐसा देखा गया कि केंद्र सरकार जब तब अपने इस अधिकार का दुरुपयोग करते हुए राज्य के अंदर कानून व्यवस्था की स्थिति के नाम पर सशस्त्र बलों को पदस्थ कर रही है, भेज रही है और उस पर उसका पूरा नियंत्रण बना हुआ है। और इस प्रकार सशस्त्र बलों और स्थानीय पुलिस के बीच में टकराहट की स्थिति कई बार पैदा हुई। इस चवालीसवें संशोधन में इस बात को स्पष्ट कर दिया गया कि राज्य की अनुमति से ही सशस्त्र बल भेजा जाएगा। इस व्यवस्था के लिए संविधान के अनुच्छेद दो क में भी संशोधन किया गया है। इस प्रकार ऊपर की बातों से हमने समझ लिया कि प्रशासनिक संबंध किस तरीके से हमारे संविधान में बनाने का प्रयास किया गया है राज्य और केंद्र के बीच में या संघीय व्यवस्था में।
शासन के क्षेत्र में सामान्यतः राज्य स्वतंत्र हैं, ये बात तो स्पष्ट है, लेकिन फिर भी संघ जो है या केंद्रीय सरकार जो है उसका प्रभावशाली नियंत्रण बना हुआ है। यह इन सभी बिंदुओं के अध्ययन के बाद स्पष्ट हो गया। केंद्र राज्य के स्वतंत्र होने के बावजूद उससे स्वतंत्र नहीं है, उससे पृथक नहीं है, उससे अलग नहीं है। वह राज्य के प्रशासन में किसी न किसी रूप में अपने को जोड़ के रखा है, चाहे राज्यपाल की उपस्थिति के रूप में, चाहे अन्य प्रावधानों के माध्यम से। लेकिन साथ में ये भी समझना जरूरी है कि संघ के अधिकारों से ये जो प्रावधान बताए गए हैं, ये आपातकाल में या किसी असाधारण स्थितियों में ही लागू किए जाते हैं। तो विशेष प्रावधान क्या है? भारतीय संविधान की जो नायाब विशेषताओं की यदि बात करें तो ये है, पहला कि अनेक राज्यों के साथ थोड़ा अलग व्यवहार है, जिसका जिक्र मैं पूर्व में कर चुका हूं और आगे भी करूंगा। अनेक राज्यों को एक विशेष दर्जा या कुछ विशेष सुविधाएं दी गई हैं। दूसरा, राज्यों को राज्यसभा में जो असमान प्रतिनिधित्व दिया गया है, उसके पीछे ये भावना स्पष्ट है कि सभी राज्य समान नहीं हैं, जैसा कि पूर्ण संघात्मक देशों में माना जाता है। ये दूसरा जो दूसरी विशेषता है। तीसरी, कुछ राज्यों को उनकी विशिष्ट सामाजिक और ऐतिहासिक उसके परिस्थितियों के अनुरूप संविधान में कुछ विशेष अधिकार दिए गए हैं। याद रखेंगे, संदर्भ है सामाजिक और ऐतिहासिक परिस्थितियों को देखते हुए। ऐतिहासिक परिस्थितियों से हमारा इशारा जम्मू कश्मीर की स्थिति की तरफ था और सामाजिक संदर्भ में यदि बात करें तो पूर्वोत्तर के राज्यों को लेकर जो कुछ प्रावधान किए गए, तो ऐसे विशेष अधिकार दिए गए। ये हमारे संविधान के विशेष प्रावधान हैं। अनुच्छेद 371 में पूर्वोत्तर को लिए जो प्रावधान किया, उसके अलावा पहाड़ी राज्य हिमाचल प्रदेश, अन्य राज्य जैसे आंध्र प्रदेश, गोवा, गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना, इसके लिए भी कुछ कुछ विशेष प्रावधान जिसका मैं जिक्र किया हूँ।